तॉक्षो में आप सभी का स्वागत है मैं अकांचा पांडे और आज हम आगे साथ है हाई कोड की अधिवक्ता और महा सचे उपत की एक मातर महिला प्रत्याशी अनुराधा सुंदरम जी आज हम अनुराधा सुंदरम जी से बार असोसियेशन के बारे में कुछ कोईशन्स करे कि यह कि आपके मुख्य मुद्धे क्या होंगे बार सोसियेशन के चुनाओ में इस समय बार और बैंच के भीच में थोड़ी कि कमिनिकेशन गैप बहुत हो रहा है समय रोटेशन ऑफ बेंचेस जो है जजस जो है इधर दर बैठा दिये गए जिनको सीविल में बैठना वो क्रिमिल में बैठे हैं बेल की रिपोर्टिंग एंटिसेप्टरी बेल में डिसीजन्स और दे से लोड हो रहे हैं और जो रिपो सब चीजें जो है पहले जैसी थी बिफोर कोरोना पीरेट वो सब चीजें रेगलर वे में हो जाएं और जो क्लाइंट्स हमारे उनको न्या जो है सुगम सरल और शीगरूं को मिले जी माम बिलकुल मैं में दूसका सवाल है कि अकसर आप लोगों से सुना है कि बार में सामज चाहिए रिक्वाइड कैसा सामजिस है आपके हिसाब से बार में हम यह चाहते हैं कि जो भी कैंडिडेट्स जो भी प्रत्याशी जो भी पद्धारक आएं वो पड़े लिखे हूं रेगलर प्रेक्टिशनर हों जिनको अधिवक्ताओं की समस्याओं से बार और बेंच के बी हित के बारे में सोचे कोई और कारे ना करें पूरा समय अपना दस से चार का कोट में दें ताकि आम अधिवक्ता उनको अवगत करा सके कि उसको क्या समस्या है उसको कैसे दूर किया सके अगर हम अपना पूरा समय वहां पे देते हैं दस से चार का तो सारी समस्याओं को तालमेल कैसे होंगे? अध्यक शेख साथ मेरे तालमेल बहुत अच्छे होंगे. देखे, मेन तो निर्नाय लेना ये दो पद ऐसे महत्पून पद हैं कि कोई भी जो निर्नाय लिया जाता है, इन दो पदों के दोरह ही लिया जाता है. और जो अध्यक जो भी अच्छा क्रेटिव काम करेंगे बार की हित में काम करेंगे, हम उनका पूल सही हो करेंगे उसमें. और जो कारी बार की हित में होगा, आदिवक्ताओं की हित में होगा, उसमें मेरा उनको पूरा साथ रहेगा. Ma'am, what promises or plans would you like to make for your junior's advocate? You see, there are, nowadays there are more than 1,000 junior advocates, boys and girls are there. So, they need a good atmosphere there. उनको एसा atmosphere देना चाहते हैं कि वो अपने आपको safe feel करें. मैनर सीखें, discipline सीखें. हम चाहेंगे कि बार में, अगर हम आते हैं, तो junior lawyers के लिए, हर महिने, हर महिने एक debate का program, या एक lecture किसी judge को, किसी senior को बला के constitutional matter कि किसी होगा, तो वो दिलवाएंगे, and they will attend that meeting. उनलों के लिए होगा एक stipend के वस्ता होनी चाहिए, जो junior lawyers है, under five years practice, उनके लिए stipend के वस्ता होनी चाहिए, और उनको एक अच्छा atmosphere देना चाहते हैं, and they will feel safe there. माम अधिवक्ता revise system की बात करते हैं, तो आप हमें ये बताएं कि ये revise system अधिवक्ताओं के कामों पर कैसे effect डालता है? अच्छा, पहले होता था कि जैसे matters हम लोग के होते थे चाहिए fresh cases हो चाहिए list के cases हो, अगर हम नहीं पहुंच पाई किसी court में तो वो revise भी हो जाता था, आज कल क्या होता है कि वो जो matter है, वो दो दिन तीन बाद आते हैं, उसका rotation जो है gap के बाद होता है, उससे क्या होता है, नया मिलने में client को दिक्कत होती है, तो हम यह चाहेंगे कि पहने जैसी सिती थी, जैसे आज केस हुआ, रिवाइस में आगया तो after lunch आगया, next day आगया, उसको हम लोग फिर से लागू कर सकें, उसके लिए रिजिस्टार से बात करके, आपनी समस्यां को बताएंगे, और यह रिवाइस सिस्टम फिर से लागू करवाएंगे, जी विलकुल माम, माम यह बताईए कि, डोंट यू थिंग दाट वन यह रोफ बार इस कोई लेस, इट कोड बी ओफ त्री यह और फाइफ यहर, अगर आपने सोच लिया कि हमको वेलफेर करना है, अगर आप पूरी मानदारी के साथ करेंगे, पूरे जजबिय के साथ करेंगी, एक साल का समय बहुत होता, नेतों को नहीं करना चाहेंगी, तो पांट साल का समय भी इंसफिशिंट हो आपके लिए, माम आज की स्थिती यह है, कि लोगों को न्याय मिलने में बहुत देर हो रही है, काफी सारे केसे जो पेंडिंग पड़े हुए हैं, अभी नए भी ऐसे हो जाते हैं, तो माम आपके हिसाब से कहां चूक हो जाती है, कि हमारे डेमोक्रेटिक कंट्रे में लोगों को न्याय जल्दी नहीं मिल पाता है, हमारे प्रदेश मुत्रपदेश में मुकद में बहुत हैं, और इलाबा हाई को ट्रिंसिपल बेंच है तो यहां बहुत ज्याद है मुकद में हैं, दूसरा जजस की संख्या यहां पर पूरी समय नहीं है, अगर डेर सो होने चाहिए तो 120-125-95 है, अगर पूरी जजस की संख्या हो जाए और अधिवक्ता पूरी कॉंपटिंसी के साथ अगर काम करेंगे तो नया जल्दी मिलेगा क्लाइट्स को, मैम जजो की नियुक्ति के लिए बार के साथ सायोग या बार का सायोग भी उनके साथ डिसकेशन भी होना चाहिए, कि हाथ जजो की नियुक्ति होनी चाहिए, तो मैम आपको नहीं लगता कि बार को अभी इसमें योगदान होना चाहिए, एक बार को लो जी, हम लोको भी चाहिएं आशुकर देखनार माम आज अधि वक्ता है, और जितिक आहिए जिनके पास कमा करें, इसे लूगों के लिए आपका क्या कहना है? ऐसे लोगों पर पूर्ण का प्रतिबंद लगना चाहिए अगर वो वकालत करते हैं तो करें नहीं तो दूसरे की काम में डिस्टर्बिंस ना करें ऐसे लोग डिस्टर्बिंग आलेमेंट हो गये समय कोड में बहुत जादा हैं तो यह हर कार में अवरोद उत्पन कर रहे हैं जिससे हम लोग अच्छी तरह से काम नहीं कर पा रहे हैं और क्लाइंट्स भी सेटिस्फाइड नहीं हैं तो हम यही चाहेंगे ऐसे लोगों पर रोक लगे अगर यह ऐसे लोग आते हैं तो उस प्रोफेशन को चोड़ कि इस प्रोफेशन को अड़ाप करें मेरी उसे यह रिक्वेस्ट है बिल्कुल माम आपके ब्रेक के बाल आप सभी कर स्वागत है तो हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और माम मेरा आपसे अगला सवाल है कि आपके हिसाब से पिछली बार कमिटी की गड़बड़ियां क्या थी जो कि इस बार नहीं होनी चाहिए थी देखिया हम किसी पर ना तो हम एनलाइस कर सकते हैं ना कुछ उनके बार हम कह सकते हैं जो भी आता है बहुत सारे वादे करता है कि हम यह कर देंगे अधिवक्ता हित में वो कर देंगे लेकिन मेरा फिर से आप से कहना है कि मेरा विजन है हम इस बार के लिए अपने संस्था के लिए अपने अधिवक्ता भाईयों बहनों के लिए बहुत कुछ करना चाते हैं जब तक हमको पद नहीं मिलेगा और जब तक हमने बताया कि मेरा कर इंटेंशन नहीं होगा काम करने का तो पिछली कारिकारणी ने कुछ कार अच्छे किय हैं तो मैम आपके हिसाब से राजनीती में महिलाओं की स्थिति क्या है और कैसी होनी चाहिए देखिए अभी CGI ने भी कहा था कि जुडिश्री में हां महिलाओं को रिजर्विशन मिलना चाहिए तो हमारी भी यही सोच है कि महिलाओं आगे आए राजनीती में आ रही महिला है इस समय देखिए चाहिए बीजेपी हो सपा हो बसपा हो कॉंग्रेस है प्रेंका जी ने नारा भी दिया है लड़की हूं लड़ सकती हूं तो उन्हों ने ब्रिजर्विशन दिया है इस बार विधान सभा चुनाव में तो जुडिश्री में भी लड़कियों का पूरा य इड़केट नहीं हुई है जबकि बहुत कॉंपेटेंट चार-पांच महिला हैं जो अब सिक्स्टी यह की हैं हम उनको तेई साल से देख रहे हैं तो हम चाहते हैं कि वो लोग भी आगे आए उनका भी नाम जाए उनका भी योगदाउन जुडिश्री में उनका योगदान पूरी तो हम चाहेंगे कि महिलाओं के लिए हम कुछ करें उनको भी पूर्शों के साथ समानता मेले जुडिश्री में भी बिलकुल माम हर जगा लड़कियां महिलाए अच्छा कारी कर रही हैं जी माम उसको देखते वे हमें लगता है कि नयाय के इसमें मंदिर में भी हम ल अब वर्यवान गवी पूर्शनेशन उनको बहुत काम है अच्छा तो अगर एक हजार में अगर दस महिलाए हैं तो हम आप समझ डी क्या सेती होगा बिलकुल मैं बिलकुल मैं समझेज और हम पूरी कोशिश करेंगी कि हम आते हैं तो महिलाओं को भी पूरी पूरा आथ दन मैं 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 मैं외। इन एक एर एक प्ार्टी कॉर्टी और जिकित आफिर ऑ्रिर्टी ख्रुटेस ओ आप आज झान ये मुदं करिसेशन, को रिंपने अटोल्च को करे सकीड़ाओं…. करेंगे तो अगर आप उनकी महासचिव बनती हैं तो क्या आप उनकी इस फैसले से सहमत होंगी ठीक है उस हम सहमत इसलिए है क्योंकि मालीजे बार असोशिश्य में कोई समस्या होती है कोई चीह होती है तो परिशत के सामने जाके रख सकते हैं वह एक हम को प्लेटफॉर्म द आपके हां का पुराना भी है तो मैं ये कब खतम होगा ये तो देखिए अभी शायद पिछली कारिकार्णी ने बता है कि सरकार से बात हुई है देविल अकॉमडेट अगर हम लोग को जाने की बाद कुछ ऐसा मिलता है कि उन्होंने कुछ पैर्वी कि करी है तो उसको आगे हम लोग बढाएंगे और तो हम लोग आके अपनी कोशिश करेंगे उसके लिए भी मैम आप पदभाग जब सम्हाल लेंगी उसके बाद वादी और प्रतिवादियों के लिए क्या सुविदा देंगी आप सुगम सस्ता और सहज निया जी वाम आपको नहीं लगता कि जो भी बार असोसियेशन के लोग हैं उनके और उनके फैमिली के लिए बार के तरफ से एक हॉस्पिटल होना चाहिए जहां पर उनको उनके परिवार को अच्छी हेल्थ मेडिकल सुविदा मिले तो इस पर आपकी क्या राय है और आप पदभार समालने के बाद इस पर क्या काम करे करेंगी नहीं यह देखी इस चुनाओं में सारे कैंडिडेट्स का इंक्लूडिंग प्रेजिंट की जो कैंडिडेट्स हैं सबका यह है कि एक हॉस्पिटल 15-20 बैट का होना चाहिए सारी सुविदाहों से लेस और एक एंबुलेस होना चाहिए हम लोग अधिवक्ताहों के के लिए सोच रहे हैं मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है अच्छा कि हर अधिवक्ता कैशलेस काड उसका बने मेडिकल हेल्थ काड और ही शुट बी इंशियोड फॉर ट्री लाक रुपीस तो मैं इसी से एक जुड़ता सवाल आता है कि कॉलोनी की व्यवस्था भी उनके लिए हो कर पायत हमारे बाद वाली कारिकारणी जो भी आएगी उसको पूरा करने की कोशिश करेंगी मामा अट लास्ट यूर मैसेज फॉर एड्वोकेट्स और तुड़ ओडियन्स अलजस से 17 साल बाद हम इस पत्प्यार हैं एक रेगलर प्रैक्टिशनर हैं हमने बार असूस्टेशन के गवर्निंग काउंसिल के पत को भी सुशोवित किया है मैं एक बार वाइस प्रेजिंडी रही हूं मेरा कारिकाल बहुत अच्छा था किसी को को शिकायत को मौका नहीं मिला 23 साल की प्रेक्टिस हो गई मेरी और तीसरा महासची को चुनाओ है तो मैं कहना चाहती हूं कि क्या एक बार मुझे मौका नहीं मिलना चाहिए अगर मैं किसी उद्देश को लेके आ रही हूं अधिवक्ताओं के लिए कारी करना चाह रही हूं तो क्या मुझे मुझे कि मैं उस पद के लिए जोगी कैंडिडेट हूं तो मुझे जिताने की कोशिश करिए उन लोगों आप लोगों कोई निराशा नहीं होगी मैं अपना काम इमानदारी से करेंगी अधिवक्ता ही तमे करूंगी इंस्ट्यूशन क्ले करूंगी थांक्यू मैं वेरी थांक्यू तो जैसा कि आपने अभी अनुराधा संदरम जी को सुना जिन्होंने अपने बहुत ही क्लियर विजिन्स दिये हैं बार कूड असोशियेशन के लिए ऐसे ही लोगों से हम आपको रूगरू करवाते रहेंगे आप बने रहें मनुस्तिवारी टॉक्शोग झाल